आपदा प्रदिकार प्रगरण की बैठक आहूत की गई थी। उस बैठक में राज के सुखार को देखते हुए। मन्नी मुख्य मंत्री जी ने कई एक आदेश निर्देश दिये हैं और बैठक में कई एक विशे तैय हुए हैं। इसमें पूरे राज में एक लाख हुआ का निर्माण करना, एक लाख तलाब का निर्माण करना, साती साथ दो हजार से अड़ाई हजार करोड की गाउं में रोजगार सरजन करने के लिए योजनाओं को लाना, साती हर गाउं में पांच तरह का मन्देगा से योजनाओं लागू करना, इसी के साथ एक लाख रुपए जो हम लोग दुर्गटना भीमा में देते हैं दुर्गटना में, उसमें पुस्टमाटम को आधार ना मन कर, प्रात्मिकी को आधार मन कर, जो लोग भी हमारा दुर्गटना में मिरती हुई है, उन लोगों को एक लाख रुपए तक की जो रासी है, वो इमिडेट प्रदान करना, इसी के साथ साथ, जो हमारे सर्जन पैंसन योजना है, वो योजना को महिने के पांच तारिक को हर बार ये करके उसमें जन्ता को ज्यादा से ज्यादा उसका लाव से लावानुवित करना, प्रेटन के रोजगार, प्रेटन को भी रोजगार के अवसर में कैसे करके हम ज्यादा से ज्यादा उसको स्रीजित करें, इस पर भी कारियोजना बनाने का आदेश दिया गया है, पांच लाख नए रासन कार्ट, बोल दी, एक लाख कुवा का है, एक लाख तलाब का भी है, चीक है, सभी विभाग को मिलकर दो हजार से अड़ाई हजार तक ग्रामिन अंचल में रोजगार स्रीजिन करने के लिए इतने पैसा को वहाँ पर इन्वेस्ट करना है, पर दो अड़ाई हजर करोड चीक है, और जो अनुगरे रासी वगरा देना है, वो सब पर भी हम लोग फोकस कर रहे हैं, कि जो सुखाड में हमारे क्रिसक हैं, जो हमारे जो गरीब लोग हैं, उनका पलायन नहीं हो, और जो क्रिसक को कैसे हम जो हैं, क्रिसक को कैसे भोजन देंगे, हम हमारी जो है, जानवरों को कैसे भोजन देंगे, फिर वहाँ पर पानी की किलत होगी, तो पानी की किलत को कैसे दूर किया जाएगा, और कैसे जो है, हम वैसा पानी प्रवाइट करें, जिस पानी में आयरन कम हो, फ्लोराइड कम हो, और अच्छा पानी हो, तो आधी-आधी बहुत सारे विशय पर मानी मुख्यमंत्री जी ने आदेश निर्देश दिये हैं, और उसका मैं समझता हूँ कि बहुत अक्षसर पालन होगा, चुकि राज सुखाड की और पहुँच चुका है, करीब-करीब पूरा राज सुखाड की दन्स को झेल रहा है, लेकिन हमारी सरकार पूरी तरीके से हमारे गरीब किसानों के साथ है, मैदूरों के साथ है, और इसी के साथ मानी मुख्यमंत्री जी ने कैसे करके पसुधन को बढ़ाना है, और ग्रामी नंचलों को कैसे सुद्रिन करना है, किस तरीके से और पसुधन देकर जो हमारे लाभुक हैं, उनको किस तरीके से उनको रोजगार से जोड़ना है, किस किस तरीके से ग्रामी नं अधिसा सुखाड के उन्मूलन की दिसा में ये बहुत मिल का पत्थर साबित होगा और इससे हमारे किसानों को अमारे गरीबों को लाब होगा और जो हमारे मज़ूर हैं वो पलायन करने से बचेंगे और जो हमारा ग्रामी नंचल का जो हमारी अर्थ व्यवस्ता है वो चुस्त दुरूस्त होगी यह सारी चीजों पर बहुत गंभेरता पुर्वक बात हुई और इसको फिर आगे जो है इस पर फिर निरंतर जो है मुख्यमंत्री जी इसको रिव्यू भी करते रहेंगे विवेकानन्द विद्यमंदर स्कूल एक CVSC-affiliated English Medium Code School है हम सिक्षा के साथ संसकार देते हैं the follow-up dot in like share and subscribe w w